नमस्कार दर्शकों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में जिसका नाम है Sanaatan Sanskriti. आज की इस स्टोरी में हम बात करेंगे Adi Shankaracharya के बारे में। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके अलावा अगर ये वीडियो आप फेसबुक या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो उसे फॉलो करना ना भूलें। शंकराचार्य आमतौर पर अद्वैत परंपरा के मठों के मुखिया के लिए प्रयोग किए जाने वाली उपाधि है। शंकराचार्य हिंदू धर्म में सर्वोच्च धर्म गुरु का पद है, जो कि बौद्ध धर्म में दलाई लामा और ईसाई धर्म में पोप के समकक्ष हैं। इस पद की परंपरा आदि गुरु शंकराचार्य ने आरंभ की है। यह उपाधि Adi Shankaracharya, जो कि एक हिंदू दार्शनिक और धर्मगुरु थे और जिन्हें हिंदुत्व के सबसे महान प्रतिनिधियों में से एक के तौर पर जाना जाता है, उन्हीं के नाम पर है। उन्हें जगत गुरु के तौर पर सम्मान प्राप्त है। एक उपाधि जो कि पहले केवल भगवान कृष्ण को ही प्राप्त थी। उन्होंने सनातन धर्म की प्रतिष्ठा हेतु भारत के चार क्षेत्रों में चार मठ स्थापित किए और शंकराचार्य पद की स्थापना करके उन पर अपने चार प्रमुख शिष्यों को आसीन किया। तब से इन चार मठों में शंकराचार्य पद की परंपरा चली आ रही है। यह पद अत्यंत गौरवमयी माना जाता है। आपको बताते हैं हम कि वो चार मठ कौन-कौन से हैं। उत्तर मठ में ज्योतिर्मठ जो कि जोशी मठ में स्थित है। इसके अलावा पूर्व में गोवर्धन मठ जो कि पुरी में स्थित है। दक्षिण में श्रृंगेरी शारदा पीठ जो कि श्रृंगेरी में स्थित है और पश्चिम में द्वारिका पीठ जो कि द्वारिका में स्थित है। इन चार मठों के अतिरिक्त भी भारत में कई अन्य जगह शंकराचार्य पद लगाने वाले मठ मिलते हैं। यह इस प्रकार हुआ कि कुछ शंकराचार्यों के शिष्यों ने अपने मठ स्थापित कर लिए और अपने नाम के आगे भी शंकराचार्य उपाधि लगाने लगे, परंतु असली शंकराचार्य उपरोक्त चारों मठों पर आसीन को ही माना जाता है। Adi Shankaracharya ने अपने पूरे संपूर्ण जीवन काल में ऐसे महत्वपूर्ण कार्य किए हैं जिनका महत्व हमारे भारत की संस्कृति के लिए वरदान के भांति है। Adi Shankaracharya जी ने भारतीय संस्कृति और हिंदू धर्म को बहुत ही खूबसूरती से निखारा है और इसका पूरे विश्व भर में प्रचार प्रसार किया। Adi Shankaracharya जी ने अपने ज्ञान के प्रकाश को अलग-अलग भाषाओं में प्रकाशमान किया और लोगों को सुबुद्धि और आस्था के प्रति सुदृढ़ रास्ता भी दिखाया। Adi Shankaracharya जी ही ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने विभिन्न मठों की स्थापना की और इसके साथ ही कई शास्त्र और उपनिषद की भी रचना की थी। माना जाता है कि आज से करीब ढाई हजार पहले यानी कि सात सौ अट्ठासी ईस्वी को महाज्ञानी और महान दार्शनिक Adi Shankaracharya जी का जन्म एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। भारत देश के केरल राज्य के कालड़ी नामक स्थान पर इनका जन्म हुआ और वहां के लोगों का मानना है कि धन्य है वह पावन भूमि जहां पर साक्षात भगवान शिव ने अवतार लिया था। उनके पिता शिवगुरु और माता आर्यम्बा को कोई भी बच्चा नहीं था और उन्होंने भगवान से प्रार्थना की कि उनके घर एक पुत्र धन की प्राप्ति हो।
कुछ विद्वानों का मानना है कि Adi Shankaracharya की मां आर्यम्बा को भगवान शिव ने स्वप्न में वचन दिया था कि उनके घर स्वयं वे पुत्र रूप में अवतरित होंगे। इस सिद्धांत से कुछ विद्वानों का मत है कि Adi Shankaracharya के रूप में स्वयं भगवान शिव ने पुनर्जन्म लिया था। Adi Shankaracharya को शिक्षा दीक्षा देने का कार्य उनकी माता ने ही किया, क्योंकि उनके पिता की मृत्यु जब शंकराचार्य सात वर्ष के थे तभी हो गई थी। Adi Shankaracharya जी को वेद और उपनिषद पढ़ाने में उनकी मां ने अपनी अहम भूमिका निभाई थी। पौराणिक कथाओं के अनुसार कहा जाता है कि जब Adi Shankaracharya जी की उम्र मात्र 18 वर्ष की थी, तब वह अपने मां के साथ प्रतिदिन नदी में स्नान करने के लिए जाया करते थे। जब एक दिन Adi Shankaracharya अपने मां के साथ रोज की भांति स्नान करने गए, तभी नदी में स्नान करने के दौरान उनको एक मगरमच्छ जकड़ लेता है। फिर वह अपनी माँ से बोलते हैं कि माँ, मुझे संन्यासी बनने की अनुमति दे दो, वरना यह मगरमच्छ मुझे भक्षण कर ले जाएगा। उनकी माँ ने घबराहट में आकर उन्हें संन्यासी बनने की अनुमति प्रदान कर दी। परिणाम स्वरूप मगरमच्छ उनको छोड़कर वापस नदी में लौट जाता है। अपने माँ द्वारा अनुमति मिलने के बाद वह अपने गृहस्थ जीवन को छोड़कर संन्यासी जीवन धारण करके अपने गुरु की तलाश में और अध्यात्म के ज्ञान की ओर अपनी यात्रा को शुरू कर देते हैं। तो इसी के साथ फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो पर लाइक कमेंट करना ना भूलें। इसके अलावा अगर ये वीडियो आप फेसबुक या इंस्टाग्राम पर देखेंगे तो फॉलो करना ना भूलें।